आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में deled entrance exam 2023 के लिए Physics के चैप्टर टू को देखने वाले हैं, जिसका नाम है आपका मानव नेत्र एवं रंगबिरंगा संसार, human eyes and colourful world. इससे पहले हमने चैप्टर वन लाइट से रिलेटेड महत्वपूर्ण हमने सौ प्रश्न किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ वीडियो को जाकर देख ले। और इसमें हम जो है 45 यानी 45 प्रश्न करने वाले हैं। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। और आप सभी लोगों से माफ़ी भी मांगना चाहता हूं क्योंकि पिछले पाँच दिनों से जो है आपके क्लास नहीं चल रहे थे, वह नेटवर्क इशू होने की वजह से जो है क्लास नहीं चल रहे थे, क्योंकि सारण डिस्ट्रिक्ट में जो है दंगे होने की वजह से यहाँ का नेटवर्क जो कनेक्शन था वो सरकार के द्वारा बंद कर दिया गया था, जिसकी वजह से जो है क्लास लेने में असमर्थ था मैं। लेकिन आज से जो है आपके क्लास रेगुलर होंगे, तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं मोर देन वीडियो के साथ और मोर देन आपकी थ्योरी कंसेप्ट और प्रैक्टिस के साथ, क्योंकि आपके एग्जाम जो है मार्च में होने वाले हैं, तो जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। तो चलते हैं प्रश्न के ऊपर। आप सभी लोग पूरे वीडियो को देखिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, समझ गए। चलते हैं प्रश्न के ऊपर। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न है कि वर्ण विक्षेपण में किस वर्ण का प्रकाश सबसे अधिक विचलित होता है। यहाँ पर ऑप्शन देखिए, लाल, पीला, बैगनी, आसमानी। बताइए क्या होगा। तो देखिए वर्ण विक्षेपण में जो आपका वर्ण का सबसे प्रकाश जो अधिक विचलित होता है, वर्ण विक्षेपण में किस वर्ण का सबसे प्रकाश विचलित होता है, तो वो जो होता है आपका बैगनी होता है। क्या होता है? बैगनी। बैगनी रंग का जो प्रकाश जो होता है सबसे अधिक विचलित होता है, समझ गए। अगला यहाँ दो नंबर प्रश्न है कि रेलवे के सिग्नल का प्रकाश लाल रंग ही क्यों होता है। बताइए रेलवे का सिग्नल का प्रकाश जो होता है लाल रंग ही क्यों होता है। ऑप्शन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पहला ऑप्शन है तरंग दैर्ध्य अधिक होता है लाल रंग का, तरंग दैर्ध्य का न्यूनतम होता है लाल रंग का, लाल रंग का ज़्यादा दिखना, प्रकाश का अधिक परिकर्णन होना। तो देखिए प्रकाश का अधिक परिकर्णन तो बैगनी में होता है ना, लेकिन यहाँ पर रेलवे के सिग्नल का प्रकाश लाल रंग जो होता है इसलिए होता है क्योंकि लाल रंग का जो होता है तरंग दैर्ध्य जो होता है अधिकतम होता है, समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, दूर से ही दिखाई दे देता है। अगला यहाँ प्रश्न है कि श्वेत प्रकाश के विभिन्न वर्णों में विभक्त होने की घटना को क्या कहते हैं। पहला ऑप्शन प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का विचलन। तो देखिए श्वेत प्रकाश के विभिन्न वर्णों में विभक्त होने की घटना को जो है हम लोग प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न आपका चार नंबर है कि प्रकाश का प्राथमिक वर्ण क्या होता है। प्रकाश का मतलब प्राथमिक वर्ण क्या होता है बताइए? नीला, हरा, लाल, इनमें से सभी। तो देखिए प्रकाश का जो आपका प्राथमिक रंग होता है ना वो नीला भी होता है, हरा होता है और लाल होता है, ये तीनों होता है। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, इनमें से सभी। अगर आपसे पूछ ले कि प्रकाश का प्राथमिक रंग क्या होता है तो नीला, हरा और लाल, याद रखिएगा, समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपका पाँच नंबर है कि क्या कारण है कि अंतरिक्ष यात्री को आकाश नीले की अपेक्षा काला दिखाई देता है। यहाँ पर आपका दो प्रश्न आता है कि अगर अंतरिक्ष यात्री जो है ऊपर से अगर पृथ्वी को देखते हैं तो पृथ्वी कैसा दिखता है, काला दिखाई देता है, जबकि पृथ्वी हमारा क्या है, मतलब पानी के ज़्यादा मात्रा होने की वजह से हमें नीला प्रतीत होता है, लेकिन अंतरिक्ष यात्री को जो है आकाश नीले की अपेक्षा जो होता है क्या होता है, काला दिखाई देता है। समझ गए। तो ये किसके कारण दिखाई देता है? पहला ऑप्शन वायुमंडल का होना, वायुमंडल एवं परिकर्णन ना होना, ज़्यादा परिकर्णन का होना, केवल काला रंग का दिखना। बताइए किसके कारण होता है? तो मैं बता दूं कि अंतरिक्ष यात्री को जो है आकाश नीले की अपेक्षा जो होता है काला इसलिए दिखाई देता है क्योंकि वायुमंडल एवं परिकर्णन का ना होना, वहाँ पर वायुमंडल और परिकर्णन नहीं होता है, जिसके कारण जो है अंतरिक्ष यात्री को आकाश जो होता है नीले दिखाई देता है। समझ गए। नीला मतलब नीला की अपेक्षा जो है काला दिखाई देता है। अगला प्रश्न यहाँ पर छः नंबर है कि देखिए अबिंदुकता दूर करने के लिए किस प्रकार का लेंस का व्यवहार किया जाता है। देखिए यहाँ पर आ गया आपका अबिंदुकता, याद रखिएगा सबसे महत्वपूर्ण है। अगर अबिंदुकता की बात की जाए कि दूर करने के लिए यह एक मतलब बीमारी है तो किस लेंस का प्रयोग किया जाता है, जैसे आपका हो गया हाइपर मायोपिया, मायोपिया ये सब होता है ना, उसी से ये है अभी अबिंदुकता। अबिंदुकता एक मतलब आँख का बीमारी है, इसको दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर ऑप्शन है आपका उत्तल लेंस, अवतल लेंस, सिलिंड्रिकल लेंस या उभयतल लेंस। तो देखिए अबिंदुकता तो दूर करने के लिए जो है ना हम लोग सिलिंड्रिकल जो लेंस होता है ना इसका प्रयोग करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न आपका है कि एक लेंस की क्षमता पाँच डी है, यह किस प्रकार का लेंस है। अब ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, मैंने लाइट वाले चैप्टर में भी कराया है कि जब एक लेंस की क्षमता जो होता है प्लस पाँच डायोप्टर होता है तो वह जो होता है उत्तल लेंस होता है। कैसा होता है, उत्तल लेंस। समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला यहाँ पर आठ नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम सेंटीमीटर दूरी क्या होती है। हम लोग जो है स्पष्ट रूप से जो है कितना सेंटीमीटर दूरी तक देख सकते हैं, न्यूनतम बात कर रहा है, समझ गए। तो न्यूनतम जो होता है वो 25 सेंटीमीटर होता है। हम लोग जो है स्पष्ट दर्शन जो है 25 सेंटीमीटर न्यूनतम सेंटीमीटर की दूरी तक देख सकते हैं, समझ गए। अगला यहाँ पर आपका नाइन नंबर प्रश्न है कि किस लेंस की क्षमता जो है वन डी होता है। देखिए अगर पाँच डी बोले तो उत्तल लेंस, समझ गए, और वन डी बोले तब भी जो है उत्तल लेंस, समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, वन डी होता है उत्तल लेंस का। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपका दस नंबर है कि एक व्यक्ति अपनी आंखों को दोष दूर करने के लिए अवतल लेंस मतलब लगे चश्मा का व्यवहार करता है, उनकी आंख में दृष्टि दोष होगी, बताइए क्या होगी। अगर कोई व्यक्ति जो है अवतल लेंस का प्रयोग कर रहा है अपनी चश्मा में तो वह कौन सा रोग से या कौन सा दृष्टि दोष से पीड़ित होगा। यहाँ पर है निकट दृष्टि दोष, दीर्घ दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष या दृष्टि वैषम्य, बताइए क्या होगा। तो देखिए कोई भी व्यक्ति जो होता है ना अवतल लेंस अगर अपने चश्मा में प्रयोग कर रहा है, इसका मतलब कि वह निकट दृष्टि दोष से ग्रसित है, मतलब कि उसको दूर वाली चीज़ दिखाई दे रहा है लेकिन नज़दीक वाली चीज़ नहीं दिखाई दे रहा है, तो वही इसको बोलते हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका, समझ गए। अवतल लेंस का प्रयोग जो होता है हम लोग निकट दृष्टि दोष में करते हैं और उत्तल लेंस का प्रयोग जो होता है हम लोग दीर्घ दृष्टि दोष में करते हैं, समझ। नेक्स्ट यहाँ पर आपका ग्यारह नंबर प्रश्न है कि एक स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु होता है। मान लें कि एक स्वस्थ आँख है, इसका दूर बिंदु क्या होगा बताएं। यहाँ पर ऑप्शन देखिए 25 सेंटीमीटर, 0 सेंटीमीटर, 250 सेंटीमीटर, अनंत। तो देखिए एक स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु जो होता है आपका अनंत होता है। अगर न्यूनतम पूछता तो न्यूनतम आपका जो होता है कम से कम 25 सेंटीमीटर, और ऐसे मतलब दूर बिंदु पूछ गया तो दूर बिंदु मतलब कि अनंत तक देख सकता है अगर एक स्वस्थ आँख है, वो जहाँ तक उसको दिखाई दे वहाँ तक देख सकता है। अगला यहाँ प्रश्न आपका बारह नंबर है कि आँख में जाने वाला प्रकाश की तीव्रता को नियंत्रण करता है, कौन करता है बताइए। आँख में जाने वाले प्रकाश की तीव्रता को नियंत्रण जो है या नियंत्रित कौन करता है? कॉर्निया, पुतली, परितारिका और दृष्टिपटल, बताइए कौन करता है। तो मैं आपको बता दूं कि जो आपका आँख में जाने वाले प्रकाश की तीव्रता को नियंत्रित जो होता है वह पुतली करता है, पुतली, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है आपका कि मानव नेत्र के लिए दृष्टि का स्थायित्व होता है, मतलब मानव नेत्र का दृष्टि का स्थायित्व कितना होता है, कितना मतलब सेकंड होता है बताइए। तो वो जो होता है एक बाई सोलह सेकंड, समझ गए। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला यहाँ चौदह नंबर प्रश्न है कि मानव नेत्र अभिलेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकस, फोकसित कर सकता है, ऐसा ही पाने का कारण है, बताइए। जरा दृष्टि, दूरदृष्टिता, समायोजन, निकट दृष्टि, दीर्घ दृष्टि, बताइए क्या होगा। तो यह जो है समयोजन का उदाहरण है, समझ गए कि जब मानव नेत्र अभिलेंस की फोकस दूरी का समायोजित करके विभिन्न दूरियां पर रखी वस्तुओं को फोकसित कर सकता है, ऐसा हो पाने का कारण जो है समायोजन है, समझ गए क्या है, समायोजन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपका आ गया पंद्रह नंबर, और यहाँ पर बोल रहा है कि टू डी क्षमता वाले लेंस का फोकसांतर होता है। तो देखिए जो भी टू डी क्षमता वाले लेंस का जो फोकसांतर होता है वो आपका पचास सेंटीमीटर होता है। कितना होता है? पचास सेंटीमीटर, याद रखिएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए दर्शन की अल्पतम सेंटीमीटर दूरी होती है लगभग। यहाँ पर लगभग की बात किया है तो अभी हमने ऊपर पूछा है कि सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए दो दर्शन की जो अल्पतम सेंटीमीटर दूरी होती है वो आपका कितना होता है, 25 सेंटीमीटर होता है कम से कम। और दूर की बात करें तो वो आपका अनंत हो जाएगा, इनफाइनाइट बोल सकते हैं, अनंत, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है कि नेत्र लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक लगभग होता है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि नेत्र लेंस के जो पदार्थ होते हैं उसका अपवर्तनांक जो होता है एक दशमलव तीन नौ छः होता है। कितना होता है, एक दशमलव तीन नौ छः होता है। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। और आप सभी लोगों से निवेदन है कि कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और अपना स्कोर जरूर मुझे कमेंट कीजिएगा, समझ गए। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि नेत्र लेंस की फोकस दूरी बढ़ जाने से आंख में उत्पन्न दोष होता है। तो ने देखिए नेत्र लेंस की जो फोकस दूरी होती है ना वह बढ़ जाने से जो होता है दीर्घ दृष्टि दोष जो होता है उत्पन्न होता है, समझ गए, दीर्घ दृष्टि दोष। और इसमें उत्तल लेंस का हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। अगला यहाँ प्रश्न आपका है कि नेत्र गोलक आइज बॉल की त्रिज्या बढ़ जाने से आंख में उत्पन्न दोष होता है। अगर नेत्र गोलक जो होता है आइज बॉल होता है, अगर वो उसका मतलब त्रिज्या बढ़ जाता है ना तो उसमें जो है निकट दृष्टि दोष का जो है मतलब बीमारी जो होता है उत्पन्न हो जाता है, समझ गए, निकट दृष्टि दोष। अगले प्रश्न को देखते हैं यहाँ पर। तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका 20 नंबर है कि डॉक्टर वर्मा के चश्मे की क्षमता जो है प्लस जीरो दशमलव दो पाँच डायोप्टर है, उनकी आंखों में उत्पन्न दोष क्या है बताइए। तो देखिए यहाँ पर प्लस जीरो दो पाँच डायोप्टर लगा हुआ है तो मतलब कि दीर्घ दृष्टि दोष उनके आंखों में है, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है कि दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति द्वारा जिस चश्मे का प्रयोग किया जाता है उसमें लगे लेंस क्या होता है। तो देखिए दूरदृष्टि वाले दोष वाले जो व्यक्ति है उनके चश्मे में जो है उत्तल लेंस लगा होता है। क्या लगा होता है, उत्तल लेंस। दूर की बात करें, ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखिए। देखिए दूर अगर दृष्टि की बात करें, दूरदृष्टि दोष की बात करें याद रखिएगा, तो इसमें हमेशा जो होगा आपका उत्तल लेंस लगेगा। क्या लगेगा, उत्तल लेंस, समझ गए। और अगर निकट की बात करें, निकट दृष्टि दोष की बात करें तो उसमें अवतल लेंस याद रखिएगा, समझ गए, अवतल लेंस याद रखिएगा। अगला यहाँ पर आपका 22 नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक होता है। बताइए फोटोग्राफी कैमरा जो होता है उसमें कौन सा लेंस लगा होता है, तो उसमें जो होता है आपका उत्तल लेंस लगा होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न आपका है कि निकट दृष्टि दोष का निवारण किस लेंस के द्वारा किया जाता है। देखिए आ गया प्रश्न, अभी दूरदृष्टि के हम लोगों ने बात किया है कि दूर के लिए हम लोग उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं और निकट के लिए हम लोग अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका बी हो जाएगा कि हम लोग निकट दृष्टि दोष को निवारण करने के लिए जो है हम लोग अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, तो यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर चौबीस नंबर है कि मानव नेत्र अभिलेंस अभिलेन अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित कर सकता है, ऐसा हो पाने का कारण क्या है। तो अभी हमने ये प्रश्न को देखा है, जस्ट पीछे ही इसका मतलब होता है ए, समंजन, समझ गए।
समंजन। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो मानव नेत्र जो होता है जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है उसे हम लोग दृष्टि पटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दृष्टि पटल। समझ गए, याद रखिएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि नेत्र द्वारा किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो नेत्र के द्वारा जो होता है कोई भी वस्तु का जो प्रतिबिंब बनता है ना वो वास्तविक और उल्टा तथा छोटा बनता है। कैसा बनता है? वास्तविक, उल्टा तथा छोटा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। याद रखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूछ लेता है कि नेत्र द्वारा किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है, तो वास्तविक, उल्टा तथा छोटा बनता है। समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न आपका है कि मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? मानव नेत्र में जो है किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? तो मानव नेत्र जो होता है, मानव का आंख जो होता है उसमें उत्तल लेंस पाया जाता है। कैसा पाया जाता है? उत्तल लेंस पाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर आपका 28 नंबर है कि मानव नेत्र द्वारा बने प्रतिबिंब के लिए पर्दे का कार्य करता है, कौन करता है? कॉर्निया, परितारिका, पुतली, दृष्टिपटल। तो देखिए मानव नेत्र के द्वारा जो है प्रतिबिंब बने प्रतिबिंब के लिए पर्दे का जो कार्य करता है वो दृष्टिपटल करता है। समझिए कौन करता है? दृष्टिपटल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। समझ रहे हैं। अगला यहाँ प्रश्न आपका है कि सामान्य आंख के दृष्टिपटल रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है। अब पूछ ले कोई कि रेटिना पर जो मतलब आंखों के दृष्टिपटल रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब जो होता है कैसा होता है? काल्पनिक तथा उल्टा, काल्पनिक तथा सीधा, वास्तविक तथा सीधा, वास्तविक तथा उल्टा। तो देखिए काल्पनिक तथा सीधा होता है, तो इसका आंसर ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है कि 10 मीटर फोकस अंतर वाले किसी अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात करें। तो 10 जो आपका मीटर फोकस अंतर वाले किसी अवतल लेंस की क्षमता को ज्ञात करना है तो वह जो हो जाएगा आपका माइनस दस डायोप्टर, माइनस टेन डी। समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर है कि प्रकाश की किस घटना के कारण सूर्य हमेशा वास्तविक सूर्योदय से लगभग दो मिनट पूर्व दिखाई देने लगता है? बताइए। पर्यावर्तन के कारण, वायुमंडलीय अपवर्तन, परिकर्णन, वायु वायुमंडलीय अपवर्तन एवं परिकर्णन दोनों। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि प्रकाश के जो है निम्नलिखित में से जो है आपका वायुमंडल अपवर्तन घटना के कारण जो है सूर्य जो है हमें वास्तविक सूर्योदय से जो है दो मिनट पहले ही क्या होता है कि दिखाई देना शुरू हो जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि जो नेत्र निकट स्थिर वस्तु को साफ नहीं देख सकता है उस नेत्र में होता है। जो निकट जो होता है ना, नज़दीक वाली चीज़ों को साफ नहीं देख पाता है, उसमें जो होता है वह दूरदृष्टि दोष होता है, उल्टा होता है। जब भी दूरदृष्टि दोष की बात करें ना तो दूर वाली चीज़ें जो है क्या होता है कि दिखाई देता है, लेकिन निकट वाला चीज़ जो है दिखाई नहीं देता है। और अगर निकट दृष्टि दोष की बात कर ले तो इसमें क्या होगा कि दूर वाली चीज़ें जो है मतलब क्या होगा कि आपका दूरदृष्टि दोष में मतलब कि नज़दीक वाली चीज़ें नहीं दिखाई देता है, और दूरदृष्टि वाले में नज़दीक वाला दिखाई देगा, दूर वाला नहीं दिखाई देगा। समझ गए। तो यहाँ पर देखिए निकट दृष्टि दोष वाले मनुष्य के चश्मे में होता है, तो निकट वाले जो जिनको भी दृष्टि दोष होता है उसमें अवतल लेंस होता है, और दूर दृष्टि में क्या होता है कि उनको आपका उत्तल लेंस लगा होता है। जो नेत्र निकट स्थित, देखिए नज़दीक वाली चीज़ें जो नहीं देख पाता है ना उसमें दूरदृष्टि होता है, और जो दूर वाली चीज़ें नहीं देख पाता है उसको निकट दृष्टि दोष होता है, उल्टा होता है, याद रखिएगा। और दूर दृष्टि दोष में जो होता है आपका क्या होता है कि उत्तल लेंस लगा होता है, और निकट दृष्टि दोष में जो है अवतल लेंस लगा होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, प्रीवियस ईयर पूछे गए थे, समझ गए। अगला यहाँ चौंतीस नंबर प्रश्न है कि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है, बताइए किस पर परिवर्तन किया जाता है। तो वो जो होता है आपका निम्नलिखित में से मैं आपको बता दूं कि पक्षमार्वी, देखिए पक्षमार्वी द्वारा पर, मतलब परिवर्तन किया जाता है, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपका पैंतीस नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन से नेत्र का रंग, रंग, रंगीन भाग होता है, बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा नेत्र का जो है रंगीन भाग होता है। यहाँ पर कॉर्निया, रेटिना, परितारिका, पुतली, बताइए क्या होगा। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन आपका बी, रेटिना। रेटिना जो होता है नेत्र का रंगीन भाग होता है। अगला यहाँ प्रश्न है कि आकाश का रंग नीला दिखाई, आकाश का रंग नीला दिखना किस घटना पर मतलब आधारित होता है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर ऑप्शन देखिए, प्रकाश का परिवर्तन, प्रकाश का अपवर्तनांक, प्रकाश का परिकर्णन, प्रकाश का अपवर्तनांक, बताइएगा क्या होगा। तो देखिए आकाश का रंग जो होता है नीला दिखने का कारण जो होता है प्रकाश का परिकर्णन होता है, समझ गए। प्रकाश के परिकर्णन के कारण जो होता है आकाश रंग नीला दिखाई देता है। अगला यहाँ प्रश्न है कि चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है, नीला कलर, उजला कलर, लाल और काला। तो वो होता है काला, काला कलर का। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वायुमंडल नहीं होता, इसलिए जिसके कारण वहाँ पर दिक्कत होता है। अगला यहाँ पर है काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न, तारे के टिमटिमाने के कारण क्या है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। बताइए, वायुमंडलीय परिवर्तन, कुल पर्यावर्तन, वायुमंडलीय अपवर्तन, कुल अपवर्तन। तो देखिए तारे का टिमटिमाने का कारण जो होता है ना वायुमंडल अपवर्तन होता है, वायुमंडल अपवर्तन, वायुमंडल का अपवर्तन के कारण जो होता है तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है, तारे का टिमटिमाना प्रकाश की किस घटना पर दर्शाता है, समझ गए, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण। तो तारे का टिमटिमाना प्रकाश के जो है निम्नलिखित में से मैं आपको बता दूं कि वह जो है प्रकाश के अपवर्तन के कारण जो है मतलब प्रतीत होता है, दर्शाता है, समझ गए, काफ़ी इंपॉर्टेंट। तारे का टिमटिमाना जो होता है प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है। अगला यहाँ पर चालीस नंबर है कि सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग किया जाता है, किस लेंस का प्रयोग किया जाता है सरल सूक्ष्मदर्शी में। यहाँ पर ऑप्शन देखिए, उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल लेंस और उत्तल लेंस, अवतल लेंस। तो देखिए सरल सूक्ष्मदर्शी में जो है उत्तल लेंस का हम लोग प्रयोग करते हैं, तो इसका आंसर ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, तो यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपका इकतालीस नंबर है, देख सकते हैं इकतालीस, किस लेंस द्वारा जो है उत्पन्न आवर्धन का एसआई मात्रक होता है, मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, मात्रक विहीन, बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका डी, मात्रक विहीन। अगला यहाँ पर प्रश्न है कि नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है, कॉर्निया के बाहर पृष्ठ पर, अभिलेंस, अभिलेन, अभिनेत्र लेंस पर, नेत्रोदय में या दृष्टिपटल पर? तो देखिए यह जो होता है आपका दृष्टिपटल पर होता है, समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला यह प्रश्न है, वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग जो होता है अधिक परिकर्णन होता है? तो वायुमंडल की बात कर ले तो वहाँ पर जो है मतलब अधिक परिकर्णन जो, जो रंग का होता है वो नीला होता है। कौन सा? नीला रंग का। अगला यह प्रश्न है कि निम्नलिखित में से प्रकाश के रंगों में से किस रंग का अपवर्तनांक अधिकतम होता है? तो अपवर्तनांक जो होता है सबसे अधिक जो होता है बैंगनी कलर का होता है, और तरंग दैर्ध्य जो होता है लाल रंग का होता है, याद रखिएगा। अपवर्तनांक की बात करें तो आपका कौन सा हो जाएगा? बैंगनी, और जहाँ पर तरंग दैर्ध्य की बात कर ले वहाँ पर आपका लाल हो जाएगा। अगला यह प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होता है? तो निर्वात में प्रकाश का चाल जो होता है तीन गुने दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। तो यह जो था आपका अंतिम प्रश्न था चैप्टर टू से। तो आशा करता हूं कि ये 45 प्रश्न आपको काफ़ी महत्वपूर्ण लगा होगा। आप सभी लोग कमेंट करके बताइए कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।